Hello kids, welcome to study point और आप सब कैसे हो बचो? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होगे आज हम line draw करना सीखेंगे आईए सीखते हैं ऐसे dots होते हैं बचो और उन्हें हमें ऐसे straight line एक draw करना होती है हम ये line draw करना इसलिए सिखाते हैं आपको कि आगे आपको numbers और alphabet लिखने में आपको बहुत आसानी हूँ इसलिए सबसे पहले हम आपको line draw करना सिखाएंगे आपने देखा मैंने ऐसे straight line draw करी है जिसे हम standing line कहते हैं ये है standing line तो आपको क्या करना है बचो? आपको अपने घर पर ऐसे standing line की practice करनी है ठीक है? तो आप अपने घर में ऐसे practice जरूर करना जिससे आपको alphabets, numbers लिखने में बहुत आसानी होगी ठीक है? और उसके साथ ही हम sleeping line भी draw करना सिखेंगे sleeping line कैसे draw करते हैं? ऐसे कैसे draw करते हैं बचो? ऐसे sleeping line हम ऐसे draw करते हैं इसे हम कहते हैं sleeping line यह हमारी sleeping line है तो आपको पता चला आपने आज क्या सीखा? हमने आज आज आपको सिखाया है कि आपको standing line आपको standing line और आपको sleeping line आपको इन line की घर पे बहुत practice करनी है जिससे आप alphabets और numbers और हिंदी के letters भी आप अच्छे से लिख सको ठीके इसको practice कर लेंगे तो next lesson में मैं आपको slanting line draw करना सिखाऊंगी जो आपको और भी बहुत help करेगा तब कब के लिए आप स्वस्त रहिए, मस्त रहिए और winter में ममी पापा का कहना मान कर cap और sweater जरूर वियर करिए ठीके, bye, मिलते हैं next class में Thank you so much, bye bye